इसमें जो आंगनबाड़ी सेविका और Sahayika है, इनके मानदेय में बढ़ोतरी राज्य सरकार ने की है। आंगनबाड़ी सेविका का पाँच हजार नौ सौ पचास होता है, उसको बढ़ा के कर दिया गया है सात हजार। और आंगनबाड़ी Sahayika का है दो हजार नौ सौ पचहत्तर, जो बढ़ा के कर दिया है चार हजार रुपये। समाज कल्याण निदेशालय, ये जो समाज कल्याण विभाग है, इसमें जो आंगनबाड़ी सेविका और Sahayika है, इनके मानदेय में बढ़ोतरी राज्य सरकार ने की है। आपको जानकारी होगा कि जो मानदेय है सेविका और Sahayika आंगनबाड़ी केंद्रों पे, उसमें साठ प्रतिशत भारत सरकार देती है और, और चालीस प्रतिशत राज्य सरकार देती है। यही प्रावधान है। समय समय पर राज्य सरकार ने अपना जो अंश है, जो चालीस परसेंट है, उसमें बढ़ोतरी की और राज्य सर, भारत सरकार का अंश जो है वो यथावत रहा। अब राज्य सरकार ने इसको और बढ़ा दिया अपना जो अंश है। और अब जो स्थिति है मैं पढ़ देता हूं जो आपको जानकारी में। अब जो सेविका है, सेविका उसका अब सात हजार रुपये हो जाएगा, सात हजार रुपये। पूर्व में इसको पांच हजार नौ सौ पचास मिलता था, अब ये हो जाएगा सात हजार। और जो Sahayika है इसको दो हजार नौ सौ पचहत्तर रुपये मिलते थे, अब ये बढ़ के हो जाएगा चार हजार। राज्य सरकार जो अंतर राशि है, जो भारत सरकार जो साठ चालीस में देती है, वो अंतर राशि अब राज्य सरकार देगी। अब अगर पूरा रेशो देखा जाए, जो, जो सात हजार रुपये सेविका को मिलेगा और Sahayika को चार हजार मिलेगा, तो अब भारत सरकार का अंश जो हो जाता है वो अड़तीस दशमलव संतावन हो जाता है, thirty eight point five seven percent हो जाएगा भारत सरकार का अंश। और राज्य सरकार का जो अंश होता है इस पूरे व्यय में वो इकसठ दशमलव तैतालीस, sixty one point four three. मैं पुनः पढ़ देता हूं। आंगनबाड़ी सेविका का पांच हजार नौ सौ पचास होता है, उसको बढ़ा के कर दिया गया है सात हजार। और आंगनबाड़ी Sahayika का है दो हजार नौ सौ पचहत्तर, जो बढ़ा के कर दिया है चार हजार रुपये। राज भारत सरकार का गाइडलाइन है कि साठ परसेंट भारत सरकार देती है और चालीस परसेंट राज्य सरकार देती है। क्योंकि भारत सरकार ने अपना जो अंश है वो यथावत रखा है, इसलिए राज्य सरकार ने अपना अंश बढ़ा दिया है, जिस कारण से अब भारत सरकार का अंश हो जाता है अड़तीस दशमलव संतावन और राज्य सरकार का हो जाता है इकतालीस दशमलव forty three. Government of India share हो जाता है thirty eight point five seven और राज्य सरकार का हो जाता है sixty one point four three. Clear है सबको?